MahaLaxmi की लाश मिलने से पाँच दिन के बाद एक तरह से यह केस सुलझ गया, लेकिन दूसरी सच्चाई यह है कि इस केस का बातें कर सकते हैं, अब शायद ही कभी सामने आए। वजह यह है कि MahaLaxmi का लोकार्पण था, खुद उसने अपनी जान दे दी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel YouTube SNL में। और इस तरीके से पाँच दिनों से लगभग बेंगलुरु पुलिस जिस MahaLaxmi के पाटिल को तलाश कर रही थी, वो तलाश भी अब खत्म हो गई। लेकिन उस कातिल की खुद को जान देने के बाद अब बेंगलुरु पुलिस के पास कई ऐसे सवाल होंगे जिसका जवाब शायद ही मिलेगा। कैसे बेंगलुरु पुलिस ने शुरू में कहा था कि कातिल कौन है, कैसे काटने के खुद जान देने की बात सामने आई है, उसकी तस्वीरें आई हैं, और क्या मजा था जो MahaLaxmi का अपने किया, क्यों उसकी लाश के टुकड़े किए, इन सवालों के जवाब। अपनी जान लेने से पहले उसका अत्री में एक डायरी मिली, इस वक्त ओडिशा पुलिस के पास है और अब कोर्ट के जरिए बेंगलुरु पुलिस उस डायरी से तरह से नोट भी कह सकते अब हासिल करने की कोशिश कर रही है। क्या की पूरी कहानी, इस कहानी का सच कैसे सामने आया, पहले वो आपको सुनाता हूँ सिलसिलेवार। 21 सितंबर को मैंने पहले में आपको बताया था कि घर से बदबू आ रही थी, वहां लक्ष्मी गए तो मकान मालिक ने MahaLaxmi की मां और उसकी बहन को फोन किया, वो लोग घर आया, दरवाजा खोला, बदबू भी और साथ में फर्श पर लाश के टुकड़े थे कुछ, हालांकि सफाई हो चुकी थी फिर भी बढ़ गया था। फ्रिज के अंदर टुकड़े थे, सबसे ऊपरी खाने में पैर रखा था, बीच में बाकी हिस्से और नहीं के साथ। इसके बाद शुरू होती है पुलिस, जब तक करती है तो पता चलता है कि MahaLaxmi का मोबाइल 2 सितंबर, बल्कि 2 सितंबर नहीं, अब जो जानकारी आई है कि 2 सितंबर की रात तक कौन था, लेकिन रात 12 के बाद 3 सितंबर की तारीख पर गई तो कायदे से रिकॉर्ड पर यह है कि 3 सितंबर को सींचा हो गया था। और सिरसा पुलिस ने अंदाजा लगाया कि 2-3 के बीच में कत्ल हुआ होगा और फिर पुलिस तफ्तीश शुरू कर दी है। शक के घेरे में अलग अलग पाँच से छह लोग, और ये पाँच से छह लोग इसलिए आया क्योंकि वहां लक्ष्मी के घर वालों ने और फिर खुद MahaLaxmi के हस्बैंड दो हेमंत दास, हालांकि वह अलग रह रहा था, लोगों ने शक जताया था। अभी को थे पांच हेलो, एक तो खुद हेमंत दास मां लक्ष्मी का आगमन था लेकिन अलग रह रहा था, दोनों के रिश्ते खराब कर पुलिस स्टेशन में, में मिले दो से खिलाफ शिकायत भी कर रखी थी। तो पुलिस को शक था कि उसका पति ने मार दिया, पहला सबसे बड़ा संभव गया था, वहीं मंद पड़ गया। दो कैरेक्टर के नाम हेमंत दास ने पुलिस को बताया, एक बताया कि एक सैलून में काम करने वाला एक शख्स जिसका नाम है और अब के साथ वह अक्सर घूमती है, कई बार अशरफ को उसके घर पर अपनी स्कूटी पर पिक करने के लिए आता है और फिर ड्रॉप भी करता है। एवं सोनाक्षी MahaLaxmi के बीच झगड़े की वजह से उसने बताई, उसने इसको ही बताया लेकिन सिर्फ शब्द तक नहीं गया, उसने दो और नाम है, अभी तो दो और नाम लिए, इन दोनों को पुलिस ने तफ्तीश की, इन दोनों के नाम डिस्क्लोज इसलिए नहीं किया जाए कि उनका इसके से कोई लेना देना था, लेकिन पुलिस ने उनके कॉल डिटेल सब कुछ किया नहीं पता, पुलिस अपनी तरफ से तफ्तीश शुरू कर दी है। तफ्तीश करने का सबसे आसान तरीका था एक MahaLaxmi का मोबाइल और दूसरा सीसीटीवी कैमरा। इन दोनों को खंगालने की कोशिश की गई तो के 23 सितंबर की बात है, पुलिस ने कॉल डिटेल खंगाली, कॉल डिटेल खंगाल और MahaLaxmi के बारे में बात क्या कहा काम करती है, वहां एक टीम गई, उसके मॉल के शॉप में जाकर पूछताछ की तो पता चला कि MahaLaxmi आखिरी बार मॉल अपनी ड्यूटी पर एक सितंबर को भी थे, इसके बाद से वो आए थे। पुलिस मानकर चले कि तीन तारीख की रात से मोबाइल स्विच ऑफ एक के बाद हो गई, नहीं तो दो सितंबर से तीन के बीच में हो गया। अब उधर से पूछताछ हो गई, पुलिस ने MahaLaxmi के कॉल रिकॉर्ड को खंगालना शुरू किया।
जब कॉल रिकॉर्ड को खंगालना शुरू किया तो से बहुत सारे नंबर थे में से के कर सबको बात करने की कोशिश की गई। आमतौर पर जो एक और दो सितंबर को बातचीत हुई थी। इस दौरान में पुलिस की टीम उस मॉल के तमाम एम्प्लाई से भी पूछताछ कर रही थी, जहां पर MahaLaxmi काम करते थे और सभी को पुलिस ने काटा हाजिर रहने के लिए के कसम से पूछताछ की गई। क्या आखिरी बार क्या था उसका कोई बिहेवियर क्या था, किसी से झगड़ा कर से दुश्मनी, हर एक से पूछताछ कर ली। लेकिन तभी पुलिस को पता चला कि उस शॉप में जितने लोग काम करते थे उनमें से एक शख्स में सिंह और वो नहीं आया, जबकि मैं हर एक को कहा था हाजिर रहने के लिए। पुलिस ने लिस्ट निकाली थी कि कौन कौन है, उसमें से गायब था एम्प्लाई। जब पुलिस ने उसके बारे में डिटेल निकाली तो पता चला उसका नाम है मुक्ति रंजन राय। मुक्ति रंजन रहा है जिसकी उम्र करीब इकतीस साल, उड़ीसा का रहने वाला। आखिरी बार वो भी उस मॉल में एक सितंबर को गया था और एक सितंबर के बाद वो भी जो है उस मॉल में नहीं आता है जहां उसकी ड्यूटी। तब उस एक मॉल के उस शॉप से एक साथ एक सितंबर के बाद दो लोग बिना अपने बॉस को बताए गायब है, MahaLaxmi और दूसरी है मुक्ति जाता है। मुक्ति रंजन राय का नाम MahaLaxmi के हस्बैंड हेमलता नाश्ते नहीं लिया था। पुलिस को बड़ी अच्छी बात लगती है कि तारीख से एक सितंबर से गायब है MahaLaxmi. एक सितंबर से उसने भी नहीं या नौकरी छोड़ दिया तरह से। अब जब इधर कॉल डिटेल रिकॉर्ड सामने आए तो पता चला कि एक सितंबर को इन दोनों के बीच में बातें, हम दोनों शॉप पर ने, इसका मतलब दोनों बात दोनों अलग अलग रहते हैं। लेकिन MahaLaxmi और मुक्ति के बीच में बात थी। पुलिस सटे मुक्ति का नंबर मिल गया, हम उसके लोकेशन और उसे कॉल डिटेल खंगालने शुरू की तो पता चला कि दो और तीन सितंबर को मुक्ति के मोबाइल का लोकेशन था वो बेंगलुरु में ठीक उसी मोहल्ले का था जिस मोहल्ले में MahaLaxmi रहा करती थी। यानी वह लोकेशन बता रहा था कि वो MahaLaxmi के साथ। अब ये दो इंपॉर्टेंटली पुलिस को मिली, पहली के एक सितंबर से वह भी लगायत, दूसरी के दो और तीन सितंबर को मोबाइल का लोकेशन मुक्ति का सिर हिलाते में था। अब यहाँ से पुलिस को लीड मिली तो पुलिस ने मुक्ति के बारे में और पता किया तो पता चला कि मुक्ति यहीं बेंगलुरु में एक रेंट पर रहता है। घर लेख पुलिस वहां तक पहुंचती है घटक फाग से उस घर में वह अपने भाई के साथ रहता था और वो भाई भी उड़ीसा का था, बेंगलुरु में वह भी काम करता था। पुलिस पहुंचती है वहां, भाई मिलता वो मिलता नहीं है तो पुलिस उससे पूछताछ करती है। जब पुलिस पूछताछ करती है तो बताता है कि भाई तो ये कहकर गया कि वह अपने गांव जा रहा है। उसका पुलिस सख्ती से पूछताछ करती है, तब वो पूरी कहानी की बताओ कब से क्या। तब उसने बताया कि तीन सितंबर को भाई ने मुझे फ़ोन किया और फ़ोन करके कहता है कि वो तो किराए का घर में रहते हैं, उसे फ़ौरन खाली करो और खाली करने के बाद किसी दूसरी जगह किराए का घर लो। भाई पूछता है कि अचानक ऐसा क्यों, अभी तो यहाँ है, कैसा नहीं, बस किराए का मकान छोड़ और जल्दी निकलना। तो बोलता है कि क्यों, लेकिन क्या हुआ हम फ़ोन पर नहीं बता सकता मगर आकर बताऊंगा, वह कहता थी। इसके बाद भाई घर आता है और उसको बोलता है कि तुम यहाँ से किसी और जगह पर शिफ्ट हो जाओ और मैं बेंगलुरु सिटी छोड़कर इसलिए जाए कि मेरे हाथ एक क्राइम हो गया, मैंने मर्डर किया। पूछता किसका, वह बताता है MahaLaxmi था और यह कहकर कि तुम यहाँ से अलग हो जाओ, मैं मीडिया और बेंगलुरु छोड़ देता है।
बेंगलुरु से निकल जाता है। ये बात उस भाई से पुलिस तक पहुंची तो तीसरा को मिला। पहला दोनों का साथ एक तारीख से गायब होना, दूसरा दो तीन को मोबाइल का लोकेशन MahaLaxmi के घर मिलना, तीसरा भाई जी बता रहा है कि उसने कन्फेस किया कि MahaLaxmi कमांडर के उसने वह बेंगलुरु छोड़कर रहा है। अब उस भाई के जरिए उसके गांव का पता मिल गया, वह पता था उड़ीसा में एक डिस्ट्रिक्ट है, उसी भद्रक निफ्टी का रहने वाला था। पुलिस के पास उसका मोबाइल नंबर था। पुलिस ने अब उसके मोबाइल के ठोस को ट्रेस करना शुरू किया। जब ट्रेस करना शुरू किया तो देखा कि उसका लोकेशन जो है उस वक्त भुवनेश्वर था। जब पहली बार ये सारी चीज़ें एक को ये खुलासा हुआ और यह 22 और 23 की बात बता सितंबर की मतलब था। भुवनेश पुलिस के फौरन तीन निकलती है। गड़बड़ी होता है कि वह नंबर चेंज होता है, वह से निकाल कर फेंक देता है। शायद मुक्ति को इस बात का एहसास था क्योंकि 21 के बाद अचानक मीडियम ये खबर आ जाती है कि बेंगलुरु में एक महिला की लाश फ्रिज के अंदर के टुकड़ों में मिली। हर जगह अखबारों में खबर छप जाता है। उड़ीसा में भी यह खबर अखबारों में छप चुका है। अब वो उसे पता चल जाता है। उड़ीसा को भी अब छोड़ने की कोशिश करता है कि उनको से पता है कि उसका भाई वहाँ है, वह भी पुलिस के हाथ आ सकता है तो सच्चाई का पता चल जाएगा। तब सबसे पहले तो सिम निकाल कर बाहर फेंक देता है और एक नया सिम खरीदता है और उसने सिम को उसी मोबाइल में डाल देता है। ये पुस्तक डालने के बाद अब वो वहां से निकल जाता है। हावड़ा, बंगाल, कोलकाता। अब वहां जाता है, इधर उधर भटकता है। अब क्योंकि उसने तो बदल लिया लेकिन मोबाइल वहीं था, तो उस मोबाइल वहीं होने की वजह से उसका लोकेशन अब भी पता चल रहा था। अब वो बेंगलुरु पुलिस ओडिशा पुलिस से कांटेक्ट करती हूँ, बताते हैं कि भद्रक डिस्ट्रिक्ट मिलेगा ये शख्स, इसका नाम और इसको आउट हो गए। इस बीच खुद बेंगलुरु पुलिस की टीम जो है तीन तीन टीमें ओडिशा के लिए निकल चुकी थी। अब ये सारी कवायद चल रही है मुक्ति को पकड़ने के लिए और मुक्ति को यह है कि गांव तक पुलिस जाएगी। वह बंगाल चला गया लेकिन फिर उसे लगा कि शायद बंगाल में भी कुछ हो सकता है या उसके दिमाग में कुछ और चल रहा है। तेईस तारीख की शाम को बंगाल छोड़ता है और वापस ओडिशा की तरफ निकलते हैं, वहीं भद्रक डिस्ट्रिक्ट जहां उसका उसी दृष्टि के गांव में घर है। चौबीस सितंबर की देर रात करीब गत साढ़े दस बजे वह अपने घर पहुंचता। अंधेरा हो रहा था गांव में, चुपचाप से वह घर पर जाता है। अभी तक घर वालों को ये पता नहीं है कि बेंगलुरु में कुछ ऐसा हुआ है और उसका बेटा उसकी इसमें वांटेड, उन्हें कोई जानकारी, लेकिन वो आता है अपना लैपटॉप लैपटॉप लेकर घर में रुकता है और उसके बाद घर में उसके माँ बाप थे और फिर खाना खाना खाकर पूरा परिवार हो जाता है। लेकिन थी सुबह चार बजे जब पूरा परिवार सो रहा था, तब मुक्ति चुपचाप से उठता है, अपने फादर के नाम पर रजिस्टर्ड बाइक को उठाता है, बाइक या स्कूटी होती। एक बैग उसका जो लेकर आया था वह बैग अपने साथ रखता है, उसका जो लैपटॉप था का मोबाइल टावर रखता है और फिर चार बजे सुबह सुबह अंधेरे में वह अपने घर से बिना घर वालों को किसी तरह की कोई मतलब खबर पर दिए और वह सब सो रहे हैं, वह घर से निकल रहा था। घर से करीब तीन किलोमीटर तक वह बाइक चलाता है। तीन किलोमीटर के बाद वहां पर इलाका है, एक कब्रिस्तान कहलाता है, वहां पहुंचता है, बाइक पार करता है, एक पेड़ है और फिर उसके बाद सुबह हो जाती है। सुबह करीब सात बजे जब रोशनी आई, कुछ लोग उधर से गुजरते पेड़ से एक शख्स की लाश को लटका देते हैं।
फौरन पुलिस को खबर की जाती है। पुलिस करीब आठ बजे मौके पर पहुंचती। अभी तक पुलिस को कुछ पता नहीं कौन है क्या है। पुलिस पहुंचती है तो देखती है वहां पर एक बाइक है, लैपटॉप बैग है। पुलिस की टीम आई, उसके बाद लाश को उतारा जाता है। फिर कुछ गांव वाले बताते हैं और वह सारी चीजें थी, उससे पता चल गया कि कौन है। घर वालों को खबर दी जाती, घर वाले आते, फिर लाश को अस्पताल ले जाया जाता है। अब इसके बाद जो उस इलाके के था नहीं सच है, उन सारी चीजों की तलाशी करते हैं, उन्हें डायरी मिलते हैं और उस डायरी में एक नोट लिखा हुआ था और उससे नोट्स ही यह पता चला पहली बार कि बंदा कौन और इसमें क्यों उत्तम इस तरह से अपनी जान दी। नोट की कुछ लाइनें थी, उसमें ये थी कि मैंने अपनी, मैं प्यार करता था अपनी प्यारी MahaLaxmi को तीन सितंबर को मार डाला। उसके सुसाइड नोट के कुछ लाइनें, तीन सितंबर को मैं जिस MahaLaxmi से प्यार करता था मैंने उसका कत्ल कर दिया। और उसने बताया कि मैं असल में उसके बिहेवियर, उसके बर्ताव से बहुत तंग आ गया था और इसी बात को लेकर हमारी लड़ाई हुई। इस लड़ाई के दौरान मामला हाथापाई तक पहुंची, मुझे गुस्सा आ गया, मैंने उसका सर पटक दिया। इसके बाद वह थोड़ी सी बेहोश हो गई, फिर मैंने उसके सर पर जोर से मारा, वह गिर पड़ी और मुझे लगा कि शायद वो मर गई। और ये सब कुछ अचानक हुआ और वो हुआ क्योंकि उसकी है बिहेवियर और उसके कुछ और ऐसे रिश्ते थे, इसको लेकर दोनों में झगड़ा होता था पर्सनल जल्द। तो तीन सितंबर को ये झगड़ा हुआ और इसके पहले से कोई प्लानिंग नहीं थी। उसमें यह है कि जो कुछ हुआ अचानक हुआ और सिर्फ और सिर्फ उसके कंडक्ट बिहेवियर से परेशान था और वह से लड़ाई लड़ने के दौरान हाथापाई हो गई। हम दोनों ने अपने, मैंने उसके सर पर मारा और उसके बाद उसकी मौत हो गई। और फिर उसने लिखा है कि फिल्म में बचने के लिए मैंने उसकी लाश के टुकड़े की और टुकड़ों को फ्रिज में रखा, सफाई की घर की, और यह सब करने के बाद मैं चुपचाप घर से निकल गया। MahaLaxmi के अपने का गुनाहगार में ये मुक्ति रंजन राय में एक डायरी पर नोट लिखा, अभी एक सरकारी दस्तावेज है और इसी नोट से पता चला कि ये जो भद्रक डिस्ट्रिक्ट में लाश मिली है इसका कनेक्शन बेंगलुरु के MahaLaxmi के से इत्तेफाक से तीन उधर टीम बेंगलुरु पुलिस की उड़ी शामिल थी, पुलिस से कांटेक्ट कर चुकी थी। अब उनके पास उस गांव का भी एड्रेस था, वहां तक पहुंच, क्योंकि पहले टीम बिक्री हुई थी कि बंगाल में है वो, कहीं उसका लोकेशन मिला, फिर पता चला कि नहीं उड़ीसा आ गया। अब वो टीम पहुंच रही है, लेकिन उससे पहले ये सब कुछ हो जाता है। कुछ घंटों का फल था जब बेंगलुरु की टीम हो सकता है अगर कुछ घंटे पहले पहुंच जाती तो शायद मुक्ति को जिंदा पकड़ लेती उस रात। गांव के बाहर जाल बिछाकर बैठ, लेकिन आने में थोड़ी देरी हो गई और इस देरी की वजह से बहुत कुछ हाथ से निकल गया। अब लाश का पोस्टमार्टम के बाद उसके घर वालों को सौंप दिया गया, अंतिम संस्कार भी कर दिया गया। अब बेंगलुरु पुलिस नोट और जो बाकी डॉक्यूमेंट या सामान उसको अपने कब्जे में, क्योंकि केस दर्ज है, तो लेने की कोशिश कर रही है। ओडिशा पुलिस के ADG law and order Sanjay Kumar, उन्होंने कहा कि वह अदालत के थ्रू आएंगे, उनकी दे देंगे क्योंकि यह केस स्टडी में उनके पाठ। तब ये सब कुछ लेकर ओडिशा ओडिशा पुलिस बेंगलुरु तरफ वापस बेंगलुरु जाएगी। इसकी बहुत नेचुरल डेथ के तौर पर ओडिशा में रजिस्टर कर लिया गया। जो मुक्ति रंजन और मुक्ति रंजन की मौत के बाद उसके घर वालों को पहली बार पता चला कि मुक्ति रंजन की बेंगलुरु पुलिस तलाश कर रही थी। तो ये तो हुई पूरी कहानी। अब मुक्ति रंजन की मौत के बाद कुछ सवालों के जवाब पता नहीं कभी सामने आने के लिए, जैसे जिस तेजधार हथियार से लाश के टुकड़े किए गए बरामद नहीं हुए और खुद मुक्ति नहीं है। कत्ल करने का असली मकसद क्या था, क्योंकि उसने सुसाइड नोट में डिटेल में वो सारी चीजें ले ली। कुल मिलाकर जुलाई ने उसका निचोड़ लिया है।
कि मैं उसके बिहेवियर बर्ताव से हमारे बीच में अक्सर लड़ाई होती थी। और उस दिन अचानक लड़ाई हुई, अप्रिय रिप्लाई नहीं था। उस समय बाद हमारा स्थल पर लगा वह गिर गई फ़िल्म डर से लाश को छुपाने के लिए मैंने उसके टुकड़े के टुकड़ों की तादाद पचास से ज़्यादा थी। तो बस इतनी सारी चीज़ें हथियार नहीं मालूम, मोटी नहीं मालूम, इसके पीछे उसके साथ कोई शामिल था ये भी पता नहीं है। तो खैर बेंगलुरु पुलिस का ये केस एक अजीब मोड़ पर आकर एक तरह से खत्म हो गया। तेजपुर पूरे की बात थी, अब आते हैं उस बात पर की ऐसे केस में कई बार जो शक के घेरे में है उसके नाम क्यों नहीं बताए जाते हैं, जिसमें हालाँकि बने डिटेल में आपको जवाब दिया था। असल में बेंगलुरु से एक पुलिस अफसर और एक हमारा रिपोर्ट में वहाँ पर गैराज बहुत ही होनहार क्राइम रिपोर्ट मैसेज आया और फोन आया वो ये कि जिस दिन ये के सितंबर को लाश मिली और उनसठ टुकड़े और फ्रिंज हो क्या होता क्या है कि जब इस तरह से फ्रिज में कहीं भी लाश मिले तो आप चाहे न चाहे आप सील है रिकॉल करेंगे श्रद्धा और आस्था पूनावाला के, क्योंकि वही सबसे ज़्यादा सुर्खियों में थी। तो सीधे लोगों को केस को रिलेट करते हैं। अब यहाँ पर यह हुआ कि हस्बैंड ने नाम लिया कि जो हेयर ड्रेसर आशा पुत्रगण का उसके साथ इसका अफेयर मुझे डाउट है जो फिल्माना तब तक पुलिस को उठा चुकी थी। उठाने के बाद करीब 12 घंटे तक उसका इंटरव्यू किया, उसके लोकेशन उसकी सारी चीज़ें देख ली और पुलिस समझ गई कि इसमें शक्कर कबूल नहीं। उधर पुलिस के दूसरे तीन तब तक दो चीज़ें पता कर चुकी थी। पहला, एक सितंबर से MahaLaxmi अपने नहीं जा रही है और उसी शॉप का एक और शख्स भी एक सितंबर से ही गायब था। सदा के MahaLaxmi के घर के जो लोकेशन था वह लोकेशन मोबाइल टावर का वहीं दिखा रहा था। MahaLaxmi का मुक्ति का दो और तीन सितंबर तीसरा एक सीसीटीवी फुटेज मिला था जिसमें एक स्कूटी पर दो लोग दिखाई दिए थे और उसमें एक मुक्ति था, हालाँकि वह साथ चेहरा नहीं था लेकिन पुलिस ने कंफर्म किया था। तो ये सारी चीज़ें आगे अब इसी वजह से पुलिस ने रिक्वेस्ट की कि अगर आप पहले से नाम लोगे तो जो ये हुआ इस केस में अब इसके लिए पता नहीं कौन कौन जिम्मेदार हो सकते कि बंगाल में है, उड़ीसा में है। और यह शायद मीडिया में खबर आने के बाद उसे पता चल गया, उसे लगा कि पुलिस पर पहुँचने वाली और आखिर में वह खुद ही अपनी जान दे देता है। लेकिन यहाँ वो बात नहीं है जो शो में कहा गया था कि नाम क्यों नहीं बताते हैं। तो आप सच्चाई बताता बेंगलुरु में हमारे रिपोर्टर, वहाँ के जितने रिपोर्टर थे और वहाँ की पुलिस वाहन हो पुलिस कमिश्नर दयानंद, उन्होंने एक रिक्वेस्ट की थी ये नाम नामक लेना, क्योंकि स्वत एक ही नाम आया था शुरू में, पुलिस ने उठा लिया। रोजा के नाम के लेने से ही होगा कि बेंगलुरु में जहां इंसिडेंट हुआ है वहां माहौल खराब हो सकता है, हिंदू मुस्लिम वाली बात हो सकती है। और जबकि अभी यह कंफर्म है कि ये इसमें शामिल नहीं है, एक बार शामिल हो जाएं आप नाम कंफर्म हो या तो, तो माहौल खराब ना हो, आपको पता माहौल बिगाड़ने वाले लोग भी हर जगह मौजूद होते हैं। तो इसी डर से पुलिस ने रिक्वेस्ट की थी और यही वजह थी कि उस दिन नाम बहुत सारे लोगों ने नहीं दिया, लेकिन बहुत सारे लोगों के मैं तो हैरान था कि नाम ओपन में लिया गया। तो जर्नलिज्म का अपना अपना तरीका है। तो जब पुलिस से रिक्वेस्ट के और आपने देख रहे आप एक सोसाइटी की जिम्मेदारी है जाएगा गहरी और अब इन्वेस्टिगेशन है तो लेगी, तो यह वजह थी। और दूसरा इसका नाम उसी दिन से था।
मुक्ति जो उल्लंघन है, मैंने आपसे भी कहा था कि नाम है हमारे पास, लेकिन नाम इसलिए भी ले लेना था क्योंकि पता चल जाएगा कि भाई यह वही है, उसी के पीछे पुलिस, वहां के होम मिनिस्टर, पुलिस कमिश्नर सभी ने नाम नहीं लिया, लेकिन ने बताया था कि हमें खातिर मिल चुका है, कत्ल की वजह मालूम है, कहाँ है ये भी पता है, बस गिरफ्तार करने जा रहे। एक थी वो इस कहानी से रिलेटेड नहीं है, लेकिन मैं कल कहीं और अपने यहाँ नहीं, अपने बारे में नहीं देखा था। कुछ और स्टोरीज चल रही थी, कुछ आशा लिए दीपक और नीता में गया था, उसमें भी और जवाब है। एक ही की होती है जहां पर हम लोग बैठे होते हैं, जर्नलिस्ट दोनों तरफ से मारे जाते हैं। क्या कीजिएगा, पड़ा था, मुझे बड़ी शर्म आ रही थी। उसमें यह था कि बहुत सारे दो मुस्लिम भाई है, वह इस बात को खुश हो रहे थे कि कहाँ कहाँ अपने पर हिंदू नहीं कराया बताया, और उधर से ये कि नहीं ये तो फिर वही आफ्ताब जैसा होगा, तो दोनों तरफ से ये बातें कर रहे कुछ लोग के बाद मेरा इन दोनों तरफ से सवाल है कि चाहे वो अब्दुल हो या श्रॉफ हो, चाहे वह मुक्ति रंजन हो, इससे जो MahaLaxmi के साथ हुआ वह दुरूह कम हो जाता है। एक कॉकटेल या एक रेपिस्ट एक खास धर्म का होने से क्या उसके साथ रियायत बरती जानी चाहिए, उसे प्यार किया जाना चाहिए? ऐसे लोगों के साथ कड़ी से कड़ी सजा दी जानी चाहिए और जो दोनों करते हैं उसके लिए जो भी चीज़ें होनी चाहिए। तो यहाँ इस बात पर मैं देखकर मतलब हरा भरा था कि बहुत सारे लोग इस बात पर खुश हूँ क्या था। सपने लेकर रिप्लाई अब्दुल नहीं निकला, ये भी कोई मतलब नहीं। आप MahaLaxmi के घर वालों से ज़्यादा पूछिए अभी, जिन लोगों ने उसकी लाश लटकी हुई उनसठ टुकड़ों में आप कैसे देख सकते हैं, कपड़ों में समेट कर ले जाते हैं। तो अगर ऐसी चीज़ें लोग देख लें और उन बातों को, भावनाओं को समझ लें तो शायद ऐसी बातें नहीं करेंगे। तो मेरी जितनी भी आप लोग हैं से बस एक ही रिक्वेस्ट, ये सब करने से क्या होता है ना कि हम एक अच्छा और सभ्य समाज में रहना चाहते हैं, उसमें कहीं ना कहीं थोड़ी सी बात आती है। पैसा होना नहीं चाहिए, मैं बार बार कहता हूँ, एक क्राइम एंड क्रिमिनल इसको सिर्फ और सिर्फ उसी तरह से देखना चाहिए। हो सकता है बहुत सारे लोगों को मेरी बात आदिम लगे, कई लोगों ने मुझे कहा कि आपको सफाई देनी चाहिए। ने फ़र्क है, जहां गलती है वहां गलती के तरफ मोड़ना चाहिए। अगर आप नहीं बोल रहे तो कोई फ़ायदा नहीं यहाँ बैठने का, नाम क्यों बैठूंगा से बाप आपको लोडिंग की तरह कहानी में अगर मेरी इन बातों से एक दो लोगों की भी सोच बदल जाए तो लगता है मेरी सबसे बड़ी कामयाबी वही होगी, बाकी चीज़ें नहीं तो इसे जब भी कोई क्राइम अहमद देंगे। उसका नाम मुक्ति है कि अब्दुल है। सिंपल देखिए कि उसने कितना घटिया क्राइम किया, कितना घिनौना ज्वाइन किया और उसके लिए उसे जितनी सख्त सज़ा मिलनी चाहिए मिलनी चाहिए। तो आपको कुछ तो खैर अफसोसनाक कहानी थी, लेकिन हाँ क्राइम की अगर पहलू से देखें तो मुझे लगता है यह अजीब आकर मोड़ पर ख़त्म हो गया। इसके पीछे कुछ और साजिश है, पता नहीं अब खुलासा होगा कि नहीं होगा। और अगर आने वाले वक्त में बेंगलुरु पुलिस प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताती है तो शायद कुछ पता था। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट कर हमें ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा। वीडियो को लाइक करें और या भी बताएं कहां से सुन रहे हैं।